अरे बाप रे, क्या हालत बना रखी है। सिर्फ एक जाली खड़ी कर देने से वो नमाज रूम हो जाता है क्या? और बाकी का सारा का सारा इतना ज़्यादा फैला दो कि उसको डंप यार्ड बना दिया है, हर चीज़ वहीं डंप करके रखी हुई है। शर्म आनी चाहिए इन लोगों को, मतलब यार किसी चीज़ को तो बख्श दो। हर चीज़ में अननेसेसरी बिना वजह की भी इस्लाम को ले आना, इस्लामिक चीज़ों को गलत तरीके से पोर्ट्रे करके दिखाना। ये तुम्हारे कमरे अगर इतने छोटे थे तो ज़रूरी था तुम्हें थ्री बी एच के का रखना? भाई तुम उसको टू बी एच के का कर लेते, आपस में मर्ज कर लेते दो कमरे नमाज रूम बनाने की वजह से। और वहाँ पे एक तरफ जिसको नमाज रूम बनाना चाहिए था, अच्छी जगह बनानी चाहिए थी जहाँ पर बैठकर दिल खुश होता है, और वहीं आपने उसका ये हाल बना रखा है जहाँ देखकर दिल खुश नहीं होता, गुस्सा आता है। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि मेरे आने वाली video की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। तो ये तो आपको पता चल ही गया होगा, हम बात कर रहे हैं आज अपने डब्बा के व्लॉग की। और डब्बा के व्लॉग की मैं शुरुआत में ही उसने ये सारी चीज़ें दिखा दी कि उसको देखते ही मूड ख़राब हो गया है बहुत ज़्यादा। एक तरफ हाय नमाज रूम, हाय नमाज रूम, हाय नमाज रूम, कितने व्लॉग के कंटेंट खींच डाले यार इसने एक ही कंटेंट के नाम पे कि नमाज रूम हम इंशाल्लाह कल दिखाएंगे, परसों उसका रूम टूर देंगे, ये करेंगे वो करेंगे। फिर इतनी सारी चीज़ें उसमें लगा लिया, अस्सलाम वालेकुम लगा लिया। नमाज रूम में अस्सलाम वालेकुम लगाने की क्या ज़रूरत है? नमाज रूम है या जो भी आप नमाज़ पढ़ रहे हो वहाँ पे आप कलमा लगाओ, चारों कुल लगाओ, सूरह फ़तह लगाओ, सूरह यासीन लगाओ, ऐसी चीज़ें लगाओ। अस्सलाम वालेकुम लगाएंगे कि जो भी आएगा वो देख कर पढ़ेगा, मतलब ज़रूरी है कि देख कर ही पढ़े? <laughs> अरे करने वाला तो वो बिना देख पढ़े भी सलाम कर सकता है, और सलाम करने का तरीका भी प्रॉपर तरीके से आप लोगों को नहीं आता। इवन आपने तो बच्चों तक को नहीं सिखाया है सलाम कैसे किस तरीके से किया जाता है। शुरुआत में कहती है, जब व्लॉग की शुरुआत करती है ना, रमज़ान दस रमज़ान हो गए हैं और दो जुमे हो गए हैं, ये दूसरा जुमा है और ऐसा लग रहा है दस रमज़ान ऐसे निकल गए कि जैसे हम पूरी तरह से इबादत नहीं कर पाए। यस, सही कहा तुमने, तुम पूरी तरह से इबादत नहीं कर पाए क्योंकि तुम पूरी तरह से इबादत कर ही नहीं रहे हो। जो कर रहे हैं वो वाकई में ही कर रहे हैं, वो तुम्हारी तरह गुणगान नहीं गा रहे, वो तुम्हारी तरह व्लॉगिंग नहीं कर रहे, वो तुम्हारी तरह कैमरा उठा के नहीं घूम रहे हैं, वो तुम्हारी तरह रात भर जाके कैमरा सेट करके ट्राईपोड पे सफाई करते हुए दिखा रहे, वो तुम्हारी तरह ये नहीं कर रहे, वो इबादत ही कर रहे हैं। अगर वो शब कदर की रात को जाग रहे हैं तो वो वाकई इबादत करने के लिए जाग रहे हैं, उनमें दिखावे की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो सिर्फ उनके और अल्लाह के बीच की बात है, वो तुम्हारी तरह दिखावे की नहीं है। दोनों बहन भाई ने इस्लाम को दिखावे का एक तरीका बना लिया है। वो नमाज रूम में जाते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, थम्स अप करके बताते हैं डन, नमाज डन। अरे बाप रे, शर्म आनी चाहिए यार, तुम लोग क्या बेशरम इंसान हो, तुम लोग तो मुसलमान कहलाने के लायक भी नहीं हो। एक ये है, इसने नमाज रूम बनाया, नमाज रूम सिर्फ खुशबू रखने के लिए होता है, एक जा नमाज बिछाने के लिए होता है। अगर बनाया था तो कम से कम उसको साफ तो रखती। उसमें दुनिया भर के इतने सारे कपड़े कपड़े देखे थे जो इनकी अम्मी ने खुन्नस में निकाल कर बाहर फेंक दिए थे, वो कपड़े उठा कर ला के कहाँ पर डंप कर दिए गए। अगर तुम्हें इसी तरह से कपड़े डंप करने थे तो दूसरा बेडरूम था ना, उसमें फेंक देती, या खुद जहाँ तुम सोती हो वहाँ फेंक देते ना एक तरफ कोने में। लेकिन नहीं, वो नहीं दिखाओगी क्यों नहीं दिखाओगी? क्योंकि वो तुम इसलिए नहीं दिखाओगी, तुम वहाँ पे बैठे बैठे शूट करती रहती हो, फिर लोगों को दिख जाएगा, फिर लोग तुम्हें पचास बातें सुनाएंगी, तो फिर तुम्हें जो है वो सुनने की आदत नहीं है। क्यों? क्योंकि तुम सच बर्दाश्त नहीं कर सकते। और देखो चालाक कितने हैं। इससे पहले वाले व्लॉग में जब फ़नी ने इनको नमाज़ पढ़ते हुए दिखाया था, जबकि उससे पहले वाले व्लॉग में आपने देखा था कि इनकी अम्मी ने इनको कपड़े दे दिए हैं जब ये अबाया पहन कर आई थी और ये बाहर गई थी ना, और ये बैठ के नीचे ज़मीन पे पूड़ी सब्जी और ये सब कुछ खा रही थी, जब वो जो इनका भाई है जनाब टू पॉइंट ओ, और उन्होंने निकाल के बाहर फेंक दिए थे इनके कपड़े, तो उन कपड़ों को ये उठा के ऊपर ले आई थी जब फ़नी लेकर आए थे बैग वैग में सब में भर के, तब से ये कपड़े यहाँ पर ऐसे ही पड़े हुए हैं। और जब फ़नी ने ये दिखाया कि नमाज़ पढ़ रहे हैं, ये कर रहे हैं, तो उस डायरेक्ट कैमरा वहाँ से उठा के ये नहीं दिखाया जाते हुए कमरे में जाते हुए कि जो जितना सब फैला हुआ फैला रखा है उसको ना दिखा के डायरेक्ट नमाज़ पढ़ते हुए दिखाया, यानी कि सिर्फ जा नमाज वाला एरिया दिखाया। बहुत चालाकी से चालाकपन करके दिखाते हैं, लेकिन लोगों की इतनी नज़र तेज़ होती है कि फिर भी वो चीज़ें जो है ना हो ही जाती हैं। और इससे पहले कि लोग इसको खुद कहते हैं तो खुद ही शरीफ बन के कहती है कि ये सामान फैला हुआ है क्योंकि हम गिव अवे कर रहे हैं, बस सारा बिल फाड़ देगी गिव अवे के नाम से। तुमने तो हेल्पर भी रखा हुआ है, तुमने इतने दुनिया भर के तुम्हारे घर में लोग हैं, दोनों बच्चों के एग्ज़ाम भी ख़त्म हो गए हैं, सबको लगाओ तय बनाओ, तुम्हारा तो यही तो काम है सबको साथ में लगाना, क्योंकि तुम सबके ऊपर खर्चा जो करती हो कमा कमा के, तो सबको लगा लो, सबसे तय बना बना के नई पिन्नियों में डालो और उनको गिव अवे में बांट दो। यही तो तुम्हारा काम है कि पहले एक एक दो दफ़ा पहन लेती हो, और भाई एक एक कपड़े को ना ऐसे पहनती हैं, ऐसे पहनती हैं कि साल भर तक दोबारा से उसकी पहनने की नौबत नहीं आती है, क्योंकि उनको पहनती हैं और फिर कहीं ना कहीं उसको ठूस कर रख देती हैं, वो याद तक नहीं आता। जब उस अलमारी का इतना बुरा हाल हो जाता है, वो इतनी भर जाती है कि जब अम्मी को कपड़े रखने की दिक्कत होती है, उसमें जगह नहीं बचती है, तब उनके कपड़े निकाल के बाहर या तो फेंके जाते हैं या तो किसी को दिए जाते हैं, या फिर इनको अल्टीमेटम दिया जाता है कि अब तुम अपने कपड़ों को सेटल करो कि क्या करना है। और यही होता आ रहा है सालों से, जब से इनके पास अंधा पैसा आया है। कहाँ तो इनके अम्मी के पास ओढ़ने के लिए दुपट्टे नहीं होते थे, अपने मकान मालकिन के दुपट्टे ओढ़ के ये घर से बाहर जाती थी, और कहाँ इन्होंने ये हाल मचा रखा है। मतलब कहाँ से ज़िंदगी कहाँ आ गई। जिन लोगों ने ऐसा वक्त देखा है ना, वो बहुत इन सारी चीज़ों को समझते हैं। अब बहुत सारे लोग आ जाएंगे क्योंकि उन्होंने ऐसा वक्त देखा है। अरे तो अल्लाह ने ये थोड़ी ना कहा है कि अननेसेसरी तरीके से उसको चीज़ों को इस तरह से करो कि जिनका हिसाब ही ना दे पाओ आप। अगर सच्ची उम्मत हो ना हमारे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो कम से कम उनकी उम्मत होने के नाते उनकी जो भी चीज़ें हैं ना, उनकी बातें हैं ना, उनको फॉलो करो। जैसे वो कम से कम चीज़ों में, ज़रूरतमंद चीज़ों में ही गुजारा करना पसंद करते थे, ज़रूरत से ज़्यादा खर्चा करना पसंद नहीं करते थे, ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ें ख़रीदना पसंद नहीं करते थे, ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ें घर में फेंकना पसंद नहीं करते थे, और बर्बादी तो बिल्कुल भी उनको पसंद नहीं थी, क्योंकि उनको पता है कि मुझे मेरे खुदा को जवाब देना है। ऊपर से कह रही है कि मैंने दूसरे वाले फ्लैट पर से अपने भी कपड़े ला के यहाँ पे डाल दिया क्योंकि गिव अवे चल रहा है। ओ my God, मतलब अब तक तो सिर्फ इतना था कि अपनी अम्मी का घर भर रखा था इन्होंने, मुदाहा वाला घर भर रखा था और ये वाला घर भर रखा था। मतलब वो जो फ्लैट लिया है कपड़े रखने के लिए, इनको नया फ्लैट ले लिया, उसमें भी इन्होंने कपड़े भर के रख दिए। या अल्लाह तौबा है, या अल्लाह माफ़ करना।
ऐसे इंसानों से जिन्होंने इस तरह की ज़िंदगी ऐसे जी रहे हैं और ऐसी बर्बादी कर रहे हैं और ऐसी बर्बादी करके लोगों को नीचा दिखा रहे हैं, वो भी रमज़ान के महीने में, जिनको तन ढकने के लिए कपड़ा नसीब नहीं हो रहा। हमारी मुस्लिमा बहनें जो हैं या लड़कियां हैं, जो गरीब गुरबा औरतें हैं, जो इनसे अबाया बुरखे मांगती हैं, जो कि रियल में हिजाबी हैं, रियल में मुसलमान हैं, जो चाहती हैं कि हमारा तन ढके, गैर महरम हमारे शरीर पर नज़र ना डाले, उसकी वजह से इनसे अबाया बुरखे सब मांगती हैं, इनसे कपड़े मांगती हैं पहने हुए। ज़रूरतमंद है तभी तो मांगती, नहीं तो आज की डेट में कौन किसके पहने हुए बदबूदार कपड़े मांगते हैं। जैसे कि ये नहाती भी नहीं है कई कई दिन तक और फिर भी कपड़े ऐसे बिना नहाए बदलती रहती हैं। ये तो सबको ही पता है कि ये नहाने की चोर है। उसमें भी कह रही है कि हमने सारे कपड़े मंगा लिए हैं, देखना पड़ता है कि क्या देना है क्या नहीं। देखिए मैं एक स्क्रीनशॉट शेयर कर रही हूँ, आप प्लीज़ ज़रा स्क्रीन की तरफ देखिए। इसको देखकर आपको क्या समझ में आ रहा है, इसको देखकर आपको क्या लग रहा है? क्या आपको लग रहा है कि मैं गलत चीज़ों पे बोल रही हूँ? क्या मैं आपको लग रहा है कि मेरा पॉइंट ऑफ व्यू गलत है इस चीज़ को लेकर? एक चीज़ से याद आया, नहाती तो ये है ही नहीं, और ये क्या कर रही थी, और टीज़ा को डांट रही थी, फटका रही थी ना, और क्या डायलॉग बोले थे। बाद में इसने ये video को ट्रिम कर दिया था कि भाई भाभी जो है ना वो बहुत ज़्यादा डांटेंगे और मैं तुम्हारी उंगलियां तोड़ दूंगी अगर तुमने नाखून नहीं काटे। और खुद ने जो इतने बड़े बड़े नाखून कर रखे हैं, शर्म नहीं आती है? रमज़ानों में भी इतने बड़े बड़े नाखून कर रखे हैं, इतनी गंदगी है, यकीन नहीं हो रहा ना। चलिए ठीक है, एक स्क्रीनशॉट शेयर करती हूँ जिसको ये होठों के पास लेकर बैठी है, उस नेल्स का जो उंगली है उसका नाखून कितना गंदा और कितने बड़े बड़े नाखून है, देखिए ज़रा स्क्रीन की तरफ। देख लिया आपने? और वो तो जब की बात है। ये एक बात मुझे बताइए, क्या इस्लाम में इस चीज़ के लिए नहीं आया कि अगर कोई चीज़ आपकी आपके शौहर को पसंद नहीं है तो वो काम तो औरत को बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए, क्योंकि फ़नी को बिल्कुल भी पसंद नहीं है इनके बड़े नाखून। क्योंकि हम किस बेसिस पे कह रहे हैं, इस बेसिस पे कह रहे हैं क्योंकि मैं आपको कुछ चीज़ दिखाऊंगी, ज़रा प्लीज़ गौर फरमाइएगा स्क्रीन पर।
ना अम्मी ने कभी बड़े नेल्स रखने दिए और ना इन्होंने। हाँ।
ये देखिए, ये पिछली बार जब मुदाहा गई थी और ठंड पड़ रही थी ना, ये उस दौरान की बात है जहाँ फ़नी बैठकर इसके नेल्स को कट कर रहा था और इसको पसंद नहीं था, और वहाँ पे चिढ़ कर ये कह रही थी अल्लाह वहाँ पे अम्मी को पसंद नहीं है और यहाँ पे फ़नी को पसंद नहीं है, मेरे नेल्स कटवा देते हैं। तो मतलब कहने का ये है कि उसको भी पसंद नहीं है और इनकी अम्मी को भी पसंद नहीं है, उसके बावजूद भी नेल्स को बढ़ा कर रखती है। ना केवल वो अनहाइजीनिक है क्योंकि उसमें गंदगी बढ़ती है, बल्कि हमारे इस्लाम के हिसाब से भी ठीक नहीं है, और देखा जाए तो ओवरऑल वो किसी भी एंगल से ठीक नहीं है। देखिए जिन जो बढ़ाते हैं, जो इस्लाम के हिसाब से नहीं है, उनका मैं कुछ नहीं कहना चाहती। बहुत सारे लोग होते हैं बढ़ाते हैं अगर वो इस्लाम में नहीं है, लेकिन अगर इस्लाम में है और इस्लाम के हिसाब से वो चीज़ें नहीं हैं तो भाई मैं तो ऑब्जेक्शन उस चीज़ के लिए उठाऊंगी, और ख़ास तौर से ऐसे हिपोक्रेट लोगों के लिए जो कहते कुछ और है और करते कुछ और है। मतलब बहन ने नेल्स बढ़ा दी तो उसकी उंगली तोड़ देती, और खुद के क्या करेगी, खुद की भी उंगली तोड़वा फिर। और रूम फैला हुआ है तो खुद ही कह रही है। लेकिन ये अच्छी बात है कि ये वाला एरिया जो है ना ये साफ़ रहता है। तुम्हारा बस चले ना तो ये जो जानमाज़ बिछ रही है, एक स्क्रीनशॉट शेयर कर रही हूँ, प्लीज़ ज़रा चेक कीजिए। ये जो जानमाज़ बिछ रही है ना, तुम यहाँ पर भी कबाड़ा फेंको, क्योंकि तुमने इतना कबाड़ा, इतना कपड़ा, इतना कपड़ा इकट्ठा किया हुआ है।
बांटो लोगों को, सालों से तुमने इतना इकट्ठा करके रखा हुआ है। ये कैसी मुसलमान है, इसको ये नहीं पता कि जानमाज़ को बिछा के ऐसे नहीं छोड़ते, उसका कोना फोल्ड कर देते हैं या उसको फोल्ड कर कर रख देते हैं। रियली में इसी को नमाज रूम कहते हैं, इसी के लिए इतनी मरी जा रही थी, इसीलिए इतनी डेकोरेट कर रही थी। बस हो गया, अभी तो दस रमज़ान हुए हैं, टाई टाई फिश हो गए दस रमज़ान में हो गया नमाज रूम का, कर दिया तुमने जो करना था, उसको डंप यार्ड बनाना था बना दिया। वे के लिए फ्रेंड्स यहाँ से छाटना पड़ता है, क्या देना है क्या नहीं देना है, और ये ज्वेलरी है यहाँ से छाटनी पड़ती है, रोज़ इसमें से हम निकालते हैं हम दे देते हैं। मतलब इतने सारे कपड़े जो नीचे आए थे उसमें से ये छाँटेगी। अब ऊपर अलमारी भरी पड़ी है, बेड भरा पड़ा है, दूसरा वाला फ्लैट भरा पड़ा है, मोदाहा भरा पड़ा है, इतना कपड़ा इतना कपड़ा, उसके बावजूद भी इसको रखने की हविस है कि मुझे इसमें से भी रखना है और फिर भी मुझे छांटना है इसमें से, क्या जो बेकार है वो दे दूँगी, जो बिल्कुल अच्छा होगा वो पहन लूँगी। दे दे भाई तू, तेरे पास तो हर रोज़ नया एक आ जाता है, हर रोज़ एक नया बना लेती है, हर रोज़ एक नया खरीद लेती है। ये सब निकालो, सारा दे दो। जितना अनऑर्गेनाइज इसका घर होता है ना, भाभी का भी होता है, लेकिन कपड़ों के मामले में इतना ऑर्गेनाइज उनका नहीं होता। देखो उन्होंने कितने आराम से, मैंने एक पुराना व्लॉग देखा था, कितने सही तरीके से उन्होंने अपने जनाब के कपड़े लगाए हुए हैं हैंगर में टांग कर अलमारी में। मैंने फ्रेंड्स ऐसे ही भर दिया है क्योंकि टाइम नहीं है, तो ये सारी चीज़ें हम ऐसे ही भर देंगे। तुम्हारे पास टाइम होता कब है? इस कैमरे से फुर्सत मिलेगी, नोट छापने से फुर्सत मिलेगी, तभी तो तुम बाकी का घर का और चीज़ों का हाल देखोगी अपना। ये अलमारी भी क्यों बंद कर देती, इसको भी खुला छोड़ देती ऐसे ही जैसे ये खुली छोड़ दी है। देखो भाई मैं एक स्क्रीनशॉट शेयर कर रही हूँ, प्लीज़ ज़रा गौर फरमाइए उस स्क्रीनशॉट पर। नमाज रूम के बाहर एक कमरा है, ट्रेडमिल लगा हुआ है, ट्रेडमिल पे कपड़े फैले हुए हैं, ट्रेडमिल के नीचे कपड़े फैले हुए हैं, ट्रेडमिल के ऊपर एक पन्नी रखी है उसमें कपड़े रखे हैं, उसके आगे एक पन्नी रखी है उसमें कपड़े रखे हैं, कुछ कैरी बैग रखे हैं कागज़ के, उसमें भी कुछ सामान भरा है, कुछ एक पुटल्ला दुपट्टे का जैसे बांध देते हैं ना पोटली, वो बंधी हुई रखी है उसमें रखे हुए हैं, फिर वो अलमारी के आगे बिखरे हुए रखे हैं, फिर जंबो में पिन्नी में बिखरे हुए रखे हैं, फिर अलमारी पूरी खुली हुई है जो कि यहाँ से निकल निकल के बार बार नमाज रूम में कम से कम पाँच बार तो आ ही रहे होंगे ना, पाँचों टाइम की नमाज़ पढ़ने के लिए, और उसके बाद कुरान पढ़ने के लिए भी आते हैं, तो इसी दरवाजे से होकर आते होंगे ना, फिर भी दरवाजे में से पैरों में से हटाया नहीं जा रहा। प्लस आप देखो अलमारी के दोनों पल्ले खुले हुए हैं जो कि निकलते बढ़ते इनको कोने लग भी सकते हैं। उसके ऊपर आ जाइएगा, देखिए अलमारी पे क्या क्या सामान फैला हुआ है। कुछ एक स्टील का एक कटोरा है, उसमें कोई चीज़ रखी हुई इन्होंने ढक कर। अब ये देखो ये किचन में नहीं रखी जा सकती थी, ये है इनका बेढंगा तरीका रहने का। और वो जो छोटी सी जो अलमारी है ना, उसमें से कुछ कपड़ा बाहर निकल को खींच रहा है और कुछ कपड़ा उसके अंदर खींच रहा है। हद है भाई, मतलब इनको कम से कम और कुछ नहीं तो रास्ते में से हटा के जंबो में भर भर के एक के ऊपर एक करके भी रख सकते हो ना, तो भी वो सही है। उसमें से निकाल के जैसे आपको यूज़ करना है वैसे आप आराम से बैठ कर कर सकते हो। लेकिन इसको इस तरह से डंप यार्ड बना के और इन्हीं के ऊपर चढ़ चढ़ के उतरना, आना जाना, बार बार अच्छा करना, ये है तुम्हारी साफ़ सुथरी और अच्छी गृहिणी होने की निशानी, यानी कि सिर्फ ज़िंदगी भर तुमने क्या किया है ये दर्शाता है कि तुम कैसी हो। नीचे आके कहती है अच्छा नया दुपट्टा ओढ़ लिया। फ्रेंड्स ये वही दुपट्टा है जो हमने इनको रमज़ानों की वजह से दिलवा दिए थे ना सबको, और ये सूट भी हल्का फुल्का सा सूट था, ये घर में पहनने के लिए हमने वहाँ से दिलवा दिया था अम्मी को। मतलब जता दिया कि दुपट्टे हमने सबको दिलवाए हैं और सूट भी हमने अम्मी को दिलवाया है। मतलब ये भी जता दिया कि इस बार भाई भाभी ने ईश्वर कलेक्शन से कोई कपड़ा नहीं सिलवाया, नहीं दिलवाया है, नहीं बनवाया है रमज़ानों के नाम का, क्योंकि रमज़ानों से पहले इनके यहाँ शॉपिंग होती है ना। पिछले तीन चार साल से तो हम यही देखते आ रहे हैं, रमज़ानों से पहले शॉपिंग करने के लिए जाते हैं और फिर ईद से जो है ना आठ दस दिन पहले शॉपिंग करने के लिए जाते हैं, क्योंकि जब ईद के कपड़े बनते हैं और अब रमज़ानों में पहनने के लिए नए नए सूट। लेकिन उन्होंने, क्योंकि भाई उनकी फैमिली बढ़ गई है तो उन्होंने भी अब पल्ला झाड़ लिया है कि भाई तुम अब तुम्हारा देखो, हम हमारा देखेंगे। तो डब्बा ने बहुत ज़्यादा दिमाग लगा के पूरे पूरे सूट ना दिला के सबको एक एक दुपट्टे में ही टलका दिया है। तो फ्रेंड्स आज है जुमा, हम जा रहे हैं नमाज़ के लिए। बस फ़नी भाई का यही एक डायलॉग है, मुझे लग रही है भूख और मैं जा रहा हूँ खाना खाने के लिए। आज है जुमा और हम जा रहे हैं नमाज़ पढ़ने के लिए। वाह, ये दो डायलॉग तो अब हर किसी को, पूरे नेशन को रट गए होंगे। नीचे आके कहती है क्या हो रहा है, सोफे वॉश हुए हैं? भैया होंगे ही, जब तुम भी हो, तुम्हारा बेकार वो पति भी हो, सारी पूरी पलटन भी मोदा के सब के सब इन लाइट कलर के सोफ़ों पे ही पड़े रहते हो, सोना खाना पीना सब इन सोफ़ों पे ही होता है, तो गंदे तो होंगे ही ना। और ये सारा काम किसका है अब तुम्हें नहीं पता, तुमने पूछा है तो डेफिनेटली ये काम भाई भाभी ने करवाया होगा। अब मम्मी पापा थोड़ी ना कमाने के लिए जाते हैं जो किसी को ऑर्गेनाइज करके वो बुलवाएंगे और ये कहेंगे कि भाई ये सोफे क्लीन कराने हैं। तो फ्रेंड्स हमने सबको न्यू न्यू गिफ्ट दिलाए थे रमज़ान के, इन लोगों ने पहले ही ओढ़ लिए, तो रमज़ानों में दिलाए थे तो रमज़ानों में तो ओढ़े हैं डफर। अभी ये भी क्या रमज़ानों में ओढ़े थे तो क्या रमज़ानों के बाद में मतलब ओढ़ेंगे, रमज़ानों के लिए दिलवाए थे तो इतना तो सोचना चाहिए था। और कहती है डॉक्टर खाला कहती है मैचिंग कर रहा है इसलिए तो अम्मी ने ओढ़ा। और कहती है तुम्हारा ये जताना चाह रही है कि खाली अम्मी को नहीं दिलाया, सबको दिलाया मैंने। और देखो भाई भाभी नहीं दिला के लाए हैं, मैं दिला के लाई हूँ, चाहे भले ही मैं दुपट्टे दिला कर लाई हूँ। तो फ्रेंड्स आज किचन में बहुत ही स्पेशल सी चीज़ बननी है जो कि इतने टाइम की हमारी व्लॉगिंग में आपने नहीं देखी होगी। आज बनना है यखनी पुलाव। और जैसे कि तुम दुनिया भर की बिरयानी तो दिखा ही नहीं पाई हो ना, तो बस यही तो रह गया था दिखाने के लिए, जो कि भाई ऑलरेडी दिखा चुके हैं और वो तुम अब शूट कर रही हो, लेकिन तुम्हें रेसिपी दिखानी थी वो भी तुम प्रॉपर नहीं दिखा पाई, क्योंकि तुमने एक चीज़ दो चीज़ दिखाकर उसके बाद तुम मस्त हो गई अपने चक्कर में, और अम्मी ने बना डाली पूरी। और इतनी बनाई है, इतनी बनाई है तो ऐसे नहीं लग रहा कि दस बारह लोगों के लिए बनाई है, ऐसा लग रहा है चालीस पैंतालीस लोगों के लिए बनाई है। कुल मिला के मैंने गिना तो बारह तेरह लोग हो रहे हैं ये सारे के सारे, मतलब उनके पापा हो गए, उनका केयर टेकर हो गया, फिर ये दोनों हस्बैंड वाइफ जनाब और मैडम हो गए, फिर ये दोनों हस्बैंड वाइफ हो गए, नल्ला और डब्बा दोनों हो गए, फिर ये दोनों अम्मी और खाला हो गए, फिर अम्मा हो गई, फिर वो दोनों भाई हो गए, दोनों भाई बहन हो गए, तो कुल मिला के दस बारह लोग हैं। फिर इनकी अम्मी भी हो गई, मतलब उनकी मैडम की जो जनाब की जो सास हैं वो भी हो गई, तो चलो अगर उनको भी देना होगा तो बारह से तेरह लोग हो जाएंगे। लेकिन इन्होंने इतने लोगों का बनाया है कि कम से कम तीस चालीस लोग खा ले। भगोना इतना बड़ा है और वो इतने ऊपर तक भरे हुए हैं कि इनको लिटरली उसमें से निकालने पड़े, क्योंकि वो चल नहीं रहे थे, चलाने से भी नहीं चल रहे थे। कहती है थोड़े से निकाल लो नहीं तो ऊपर तक नहीं आ पाएंगे। फ्रेंड्स इनका भगोना थोड़ा सा छोटा पड़ गया, चावल थोड़े से ज़्यादा थे, थोड़े ज़्यादा थे। रियली कितने दिन का कोटा बना के रखा है ये। और ये देखो भाई की फरमाइश पे बना है तो भाई के लिए कितने से पॉट में जा रहा है। तो भाई ये बाकी का इतना सारा कौन खाएगा ये भी तो बता दो, अगर भाई भाभी के लिए वो इतने से पॉट में जा रहा है तो। फ्रेंड्स हम लोगों को ना अम्मी का सुरमा लगाना ज़्यादा नहीं पसंद है, इसलिए नहीं बोल रहे। इन बेवकूफ़ों को इतना नहीं पता कि सुरमा जो है वो लगाना चाहिए और रमज़ानों में भी लगाना चाहिए और वैसे भी लगाना चाहिए, और काजल ना लगा के, लाइनर ना लगा के सुरमा ही लगाना चाहिए। कैसे मुसलमान है, इवन सऊदी अरबिया से लोग जो जाते हैं वो वहाँ से सुरमा लेकर आते हैं, इत्र लेकर आते हैं, तस्बीह लेकर आते हैं, खजूर लेकर आते हैं, जानमाज लेकर आते हैं किसी को गिफ्ट करने के लिए। उम्रा होकर आई है इसके बावजूद भी इसको नहीं पता है। एक तो आप सूरमा भोपाली बन जाती हो, हद है भाई। कहती है कि फ्रेंड्स बोल दो कि ना लगाएं, मतलब आप सारी चीज़ें ना फ्रेंड्स पे छुड़वा दो, सारे काम जो ना बस फ्रेंड्स करे, तुम कुछ मत करना बहन। लोगों ने भर भर के कमेंट्स किया है कि सुरमा लगाना तो अच्छी बात है, सुरमा लगाना तो अच्छी बात है, अब कर लो, लगाओ, अब अम्मी को लगाने दो। अम्मी मेरा ऊपर जाने का मन नहीं है, मेरे यहाँ पे कोई कपड़े हो तो दे दो, मुझे कपड़े चेंज करने क्योंकि मुझे बर्थडे ब्रिंगिंग में जाना है। मतलब इतने सारे जो कपड़े अम्मी ने खुन्नस में निकाल के बाहर फेंके हैं वो वो थे जो डब्बा के किसी भी लायक नहीं थे, यानी कि जो वो पहन चुकी है और जिनको उसने एक तरीके से बेकार करके यहाँ पे जगह घेर के फेंके हुए थे। और फिर उसके बावजूद भी अम्मी ने नए सूट भी बना के रख रखे हैं जो कि तरीके से रखे हैं, जो कि इसने पहने नहीं है तो उनको नहीं निकाला है। उनमें से तीन सूट निकाल के लेकर आई हैं। कहती है ऐसे हमारे सामने सिले सिले सिलाए कपड़े हमारे सामने लाया करो और पेश किया करो। वाह, तुम सचमुच में कहीं की महारानी हो ना। अच्छे माँ बाप मिल रहे हैं, अच्छे सास ससुर, सीधे साधे, अच्छे क्या मैं ये कहूँगी बेचारे सीधे साधे लोग मिल गए हैं ना, इसलिए तुम्हें ये नहीं पता है असलियत। तुम अभी जो डायलॉग मार रही थी ना इस व्लॉग में, जो हम अभी नेक्स्ट पॉडकास्ट में कवर करेंगे, तो उसके ऊपर भी हम नेक्स्ट पॉडकास्ट में ही बात करेंगे, क्योंकि अभी बात करने का कोई मतलब नहीं है, अभी टॉपिक पर ही आते हैं। वो अंदर से तीन सूट निकाल लाती है, कहती है मुझे लगता है कोई बहुत अच्छे लेकर आओगी, तुम तो तीन निकाल के लेकर आई हो, देखो बीमारों वाले कलर लेकर आई हूँ। अरे भाई सब्र कर, सब्र और शुक्रिया अदा कर कि तुझे तुम्हारी अम्मी ने इस तरह से बना कर दे दिए हैं, सिलवा कर रख दिए ताकि तुम सिले सिलाए को लो और पहन लो और अपनी ख्वाहिश पूरी कर लो। उनको देखो जिनको चाह कर उनकी अम्मियाँ भी नहीं बना पा रही हैं, क्योंकि उनके पास जुगाड़ ही नहीं होता बेचारों के। वो ये बहुत कोशिश करते हैं कि मैं अपनी बेटी को, शादीशुदा बेटी या मेरी कुंवारी बेटी है, मैं इनको बना दूँ रमज़ानों में या ईद पे या जुम्मे की नमाज़ पढ़ने के लिए, ताकि वो जुम्मा पढ़ सकें, लेकिन वो नहीं बना पाती क्योंकि वो मजबूर होती हैं। तो इनको पहनो और अल्लाह का लाख लाख शुक्रिया अदा करो। इसका अच्छा है, मतलब तीन सूट सिले सिलाए रखवाएं, तीन सूट निकाले, इनमें से एक पहन लिया, मटक लिया और बस उसको सारे दिन पहना, घिसा पिटा, अगले दफ़ा उसका मन करेगा तो पहन लेगी, नहीं मन करेगा तो उठा कर डॉटर खाला को दे देगी या फिर खाला को दे देगी या फिर अम्मा के लिए फिटिंग करा देगी। और अगर उन तीनों में से भी किसी को नहीं पहनना होगा, मन नहीं करेगा, तब ये गिव अवे के लिए देगी और उसको ठूस ठास के कहीं अलमारी में रख देगी। एक साल बाद, अगले साल बाद, छः महीने बाद, आठ महीने बाद जब याद आएगा इसको और वो ठूसे हुए कपड़े अम्मी निकाल कर बाहर फेंकेंगी खुन्नस में, उसके बाद ये गिव अवे में देने की सोचेगी। बहुत सारे वैलिड पॉइंट हैं, बहुत सारी बातें करनी है, तो पॉडकास्ट में बने रहा करें और अपने प्यारे प्यारे से कमेंट और अपने पॉइंट ऑफ व्यू हमारे साथ शेयर करना बिल्कुल भी मिस मत किया करें। सो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट video में। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।